बड़े बुजुर्ग कह गए हैं कि there is never a dull moment in politics. राजनीति में कुछ भी निश्चित नहीं होता है, नथिंग is certain. और इसी अनसर्टेनिटी को बढ़ाता है exit polls. Assembly elections 2023 के exit polls के हिसाब से इस बार 3 दिसंबर को एमपी, राजस्थान, तेलंगाना, छत्तीसगढ़ और मिजोरम पांचों राज्यों के नतीजे कुछ ऐसे हो सकते हैं जिससे आप, हम और डेफिनेटली नेता टाइप लोग सबके सब अचंभित ही रह जाएंगे। जहां जिसको जीतना था वो शायद वहां हार रहा है, जहां जिसको हारना था वहां शायद वो जीत रहा है, और शायद कुछ राज्यों में मैच इतना क्लोज होने वाला है कि मामला सुपर ओवर तक जाएगा। एमएलए की खरीद फिरोत की बात हम कर रहे हैं, हिंदी में सिंपल बोले तो ऑपरेशन लोटस। DESHBhakt पर हम अक्सर कहते आए हैं कि ओपिनियन पोल्स, exit poll, ये पोल वो पोल, उस पर ज्यादा यकीन नहीं करना चाहिए। लेकिन हां, ये पोल्स हवा किस तरफ बह रही है वो हमें कभी कभार बता देते हैं। तो देखते हैं आज के एपिसोड में हवा किसको सपोर्ट कर रही है, किसके तरफ चल रही है, BJP या Congress, और इसके पीछे लॉजिक क्या हो सकता है। देखो, नतीजे तो 3 तारीख को ही आएंगे, लेकिन एक चीज डेफिनेटली अब तय हो गई है, इन exit poll के बाद या तो पोलस्टर या तो बहुत सारे पॉलिटिशियंस, किसी ना किसी के नाक तो बहुत जोर से कटने वाली है। शुरुआत करते हैं मध्य प्रदेश से। शायद सबसे बड़ा अपसेट यहां हो सकता है और बहुत करीबी टक्कर है। टोटल सीट्स मध्य प्रदेश में 230, मेजॉरिटी फिगर 116। पिछली बार इलेक्शन के बाद Congress को 114, BJP को 109 सीट्स मिली थी, पर सिंधिया फैक्शन Congress से BJP आ गई, ऑपरेशन लोटस खिला और kamal nath का कमल सिकुड़ गया। इस बार एक्सिस माई इंडिया और चाणक्य ने उनके हिसाब से BJP की बहुत बड़ी स्वीप होने वाली है मध्य प्रदेश में। इतने सालों की इनकम्बेंसी के बाद भी अगर यह बात सच निकलती है तो BJP के 2024 के चांसेस और बढ़ जाते हैं। एक्सिस माई इंडिया ने BJP को 140 टू 162 सीट्स दिए हैं, यानी स्टेडियम के पार छक्का, नहीं नहीं स्टैंड्स में नहीं, स्टेडियम के बाहर ही सीधे। Congress को दी है सिर्फ 68 टू 90 सीट्स, BJP को 47%, that's a massive vote share, और Congress को सिर्फ 41% वोट शेयर। और याद रखिए, एक्सिस माई इंडिया का पिछले बार Congress को 113 और BJP को 111 जो प्रेडिक्शन था वो बिल्कुल स्पॉट ऑन था। तो क्या इस बार एक्सिस गलत है? चाणक्य ने भी BJP को क्लीन स्वीप प्रेडिक्ट किया है, 139 टू 163 सीट्स दिया है इन्होंने 2018 में। हाउएवर Congress की विक्ट्री प्रेडिक्ट की थी। उधर ऐसा नहीं है कि exit poll सब एक साथ हैं। दैनिक भास्कर ने BJP को 95 टू 115 सीट्स दिए हैं, Congress को 105 से 120 सीट्स दिए हैं। पोल स्ट्रैट ने BJP को 106 से 116 सीट्स दी हैं और Congress को 111 टू 121।
और सी वोटर ने BJP को 88 टू 112, Congress को 113 टू 137, यानी माने कुल मिला के बोले तो इन तीनों सर्वेज ने Congress की स्लाइट एडवांटेज पे रखा है Congress को। सबके मार्जिन ऐसा है कि BJP का मैजिक फिगर 116 के काफी करीब हो सकता है, तो किधर भी हम जा सकते हैं। वोट शेयर में सी वोटर Congress को 44% देती है, BJP को 41। इंटरेस्टिंग बात यह है कि महाकौशल जो कि kamal nath का गढ़ माना जाता है, वहां पर भी एक्सिस माई इंडिया BJP को भारी बहुमत से प्रेडिक्ट कर रही है उनकी विक्ट्री। उल्टा चंबल ग्वालियर इलाके में जो कि सिंधिया परिवार का गढ़ माना जाता है, वहां सी वोटर Congress को क्लीन स्वीप प्रेडिक्ट कर रही है, 33 में 29 सीट्स बोल रही है कि Congress के है। इन दोनों रीजन्स को क्लोजली देखना पड़ेगा 3 तारीख को कि कौन सही निकलता है कौन गलत। एमपी का रिजल्ट जो भी हो, एक चीज साफ है कि Congress की कंफर्टेबल जीत नहीं होने वाली है, अगर वो जीत भी जाते हैं, अगर एक्सिस चाणक्य सब गलत भी निकल जाते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं ये इलेक्शन एक शॉकिंग स्टोरी है Congress के लिए, क्योंकि कुछ महीनों पहले तक Congress बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंट थी कि वो इस बार एमपी में क्लीन स्वीप करने वाली है। 18 साल से BJP पावर में है। पिछले बार Congress स्लिम मेजॉरिटी से जीती थी, इतने सारे आ, फायदे होने के बावजूद, इतना एंटी इनकम्बेंसी होने के बावजूद अगर Congress एक क्लीन स्वीप नहीं कर पाती है एमपी में तो एक बहुत बड़ा सवाल खड़ा होता है उसकी इलेक्टोरल मशीनरी पर। इसका शायद सबसे बड़ा रीजन होगा कि भाई BJP इतना क्यों बेनिफिट कर रही है, क्योंकि उन्होंने वुमेन वोट पर फोकस किया है। देखिए वोट बैंक की राजनीति सब खेलते हैं, पर लगता है इस बार मामा जी ने और उनकी लाडली बहना स्कीम ने, दूसरे वुमेन सेंट्रिक स्कीम्स ने काफी फायदा खींचा है। एक्सिस माई इंडिया के मुताबिक 50% वुमेन वोट BJP को जा रहे हैं और Congress सिर्फ 40% तक ही पहुंच पा रहा है। उसी के साथ साथ ऑब्जर्वर्स पॉइंट आउट करते हैं कि Congress का कोई स्ट्रॉन्ग नैरेटिव नहीं रहा है एमपी में। वो सिर्फ बैठी हुई थी कि हां भाई BJP से लोग तंग होकर हमारे पास आ जाएंगे। कहीं ना कहीं एक स्ट्रॉन्ग नैरेटिव ना होने के कारण Congress एक ढंग का मोमेंटम बिल्डअप नहीं कर पाया और इसीलिए 18 साल राज्य करने के बाद भी BJP इस बार फिर से पासा मार सकती है। और मामा जी काफी डैमेज कंट्रोल करते हैं, लास्ट मोमेंट में आकर BJP ने काफी डैमेज कंट्रोल किया है। लेकिन इसमें कोई डाउट नहीं है कि इन पांचों राज्यों में 2023 में एमपी का सबसे करीबी टक्कर रहेगा और उसके बाद ऑपरेशन लोटस की संभावना से कोई इनकार तो नहीं कर सकता है। लेकिन आपका क्या कहना है? पोल पंडित को छोड़ो, एमपी में बाजी कौन मारेगा, BJP या Congress? आप भी अपना ओपिनियन इस इलेक्शन के बारे में Probo पे रख सकते हैं और जीत सकते हैं कैश प्राइजेस। अरे भाई अगर ओपिनियन है तो उसका फायदा भी तो उठा लो विथ Probo, इंडिया का पहला ओपिनियन ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म। Probo हमारे आज के एपिसोड के पार्टनर्स भी हैं। Probo पे आप अपने इंटरेस्ट, अपने नॉलेज के हिसाब से सवालों के जवाब दे सकते हो, सिंपल यस या नो में, और ट्रेड्स जीत सकते हो। सवाल जैसे 2024 के शुरुआत में ही क्या ग्लोबल रिसेशन तेजी से हिट करने वाला है, पैलेस्टाइन में सीज फायर कब तक चल सकता है, और ही एक्चुअली लाइफ में करता क्या है? लेकिन नेट नेट दो करोड़ से ज्यादा यूजर्स ने Probo पे अपना दिमाग का इस्तेमाल करके अपने ओपिनियंस रखे हैं बेस्ड ऑन their knowledge और पैसे भी कमाए हैं। तो भाई ओपिनियन रखना तो सबका हक है, तो हक से भाई अपना पक्ष रखो और इस सवाल का जवाब दो। Which party will win more seats in 2023 Madhya Pradesh Assembly elections, BJP या Congress? अगर तीन December को आपका ओपिनियन सही निकलता है तो आप प्रॉफिट भी कमा सकते हैं और Probo पे आप अनलिमिटेड डिपॉजिट विड्रॉल कर सकते हैं यूजिंग यूपीआई, पेटीएम, जैसा भी आप सही समझो। Probo का डाउनलोड लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दिया हुआ है, उस लिंक पर क्लिक करिए और आपको एक ज्वाइनिंग बोनस भी मिलेगा। अगर स्ट्रांग ओपिनियन है तो भाई उससे बेनिफिट करो ना। अच्छा, अब आते हैं राजस्थान पर। यहां की कहानी कुछ उल्टी बताई जा रही है, अभी समझाता हूं। टोटल सीट्स 200, मैजिक फिगर 101। पिछले बार नतीजा था Congress 100, BJP 73, independent 13, BSP, RLP, CPM, Bharatiya tribal party और भारतीय लोक दल कुल मिलाकर 14 सीट्स इन्होंने बटोरे थे। इस बार राजस्थान में हर एग्जिट पोल एक टाइट रेस प्रिडिक्ट कर रही है। एक्सिस माई इंडिया ने BJP को 80 टू 100, Congress को 86 टू 106 दिया है। चाणक्य ने BJP को 77 टू 101, Congress को 89 टू 113। यानी इन दोनों ने ही Congress को थोड़ी सी एडवांटेज दी है इस टाइट रेस में, जबकि जीतना तो BJP को था क्योंकि हर पांच साल सरकार चेंज होती है। दूसरी तरफ सी वोटर के नंबर्स हैं BJP को 94 टू 114, Congress को 71 टू 91, दैनिक भास्कर ने BJP को 98 टू 105 दिए हैं, Congress को 85 टू 95। ना पोलस्ट्रैट ने BJP को 100 से 110 और Congress को 90 टू 100 दिया है, यानी टाइट रेस है, BJP को भी एज यहां है। BJP के लिए थोड़ी चिंताजनक बात यह इसलिए है क्योंकि राजस्थान में हर पांच साल में सरकार बदलती आई है, विधि का विधान है, पर इस बार यह प्रथा इतनी टाइट क्यों है? यह प्रथा बदल भी सकती है। इसका इसकी एक वजह तो डेफिनेटली अशोक गहलोत हैं, क्योंकि उनके वेलफेयर स्कीम्स वाली छवि काफी स्ट्रांग नैरेटिव बना चुकी है Congress के लिए in Rajasthan. Right to health care act, Chiranjeevi Yojana, gig workers protection scheme और गैस सब्सिडीज। और इसका साफ प्रमाण यह है कि जिनकी मंथली इनकम दस हजार रुपए से कम है उनमें से 44% Congress को प्रेफर करते हैं और 40% BJP को, यानी यहां Congress को एक अभी भी फाइटिंग चांस है, जबकि हर पांच साल सरकार बदलती है। अगर दोनों पार्टीज को 90 सीट्स के आसपास मिलती है तो बीएसपी, आरएलपी, सीपीएम जैसी छोटी पार्टीज गेम चेंजर्स बन सकती हैं। कुल मिलाकर पांच से छह सीट से ज्यादा इन पार्टीज को नहीं मिलने वाली है और मोस्टली शायद ये Congress की तरफ जाए, पर एमएलए के लेवल पर ऑपरेशन लोटस कुछ भी गुल खिला सकता है।
रेबल कैंडिडेट जिनको Congress और BJP के टिकट्स नहीं मिले, जो इंडिपेंडेंट लड़ रहे हैं, वो भी काफी इंपॉर्टेंट साबित हो सकते हैं। सुनने में आ रहा है कि वसुंधरा राजे काफी सारे BJP रेबल्स को भी सपोर्ट कर रही है। चांसेस ये भी हैं कि वसुंधरा राजे एंड में अपने एमएलएस के साथ BJP की सरकार की सीएम की कुर्सी के लिए एक जंग लड़े, ड्रॉ ऑफ लॉट्स लड़े। मगर याद रखिए, पॉलिटिक्स है, वसुंधरा राजे और गहलोत की भी दोस्ती काफी पुरानी है। अगर रिवर्स ऑपरेशन कमल हो जाए तो फिर पॉलिटिकल पंडितों के भी होश उड़ जाएंगे। लास्ट टाइम तेरह इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स जो जीते थे वो सारे के सारे Congress के साथ गए थे। सवाल है कि इस बार किसके साथ जाएंगे। पर शायद एक ऐसा स्टेट है जिसके नतीजे पक्का BJP के लिए तो काफी डिसअपॉइंटिंग रहेंगे और Congress को थोड़ी आशा की किरण देंगे। टोटल सीट्स तेलंगाना 119, मेजॉरिटी के लिए चाहिए 60। पिछले इलेक्शन में केसीआर की पार्टी भारतीय राष्ट्र समिति बीआरएस ने क्लीन स्वीप की थी, 88 सीट्स मिली थी उन्हें। Congress एंड टीडीपी अलायंस को सिर्फ 21, एमआईएम को 7, BJP को एक सीट। एक दो बाईपोल्स और हैदराबाद म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन इलेक्शंस के बाद काफी चर्चा हो रही थी कि इस बार Congress नंबर टू से नंबर थ्री पर चले जाएगी और BJP एज मेन ऑपोजिशन वहां इमर्ज होगी, क्योंकि BJP ने साउथ पर काफी फोकस किया था पिछले पांच सालों में। पर exit poll को देखकर यह लग रहा है कि तेलंगाना में Congress का बेहतरीन कमबैक हो सकता है। सी वोटर के हिसाब से Congress को 49 टू 65 सीट्स, बीआरएस को 38 टू 54, BJP को सिर्फ 5 से 13 सीट्स। पोल स्ट्रैट के हिसाब से Congress को 49 टू 59, बीआरएस को 48 टू 58, BJP को सिर्फ अगेन 5 से 10, यानी क्लोज मगर clear edge to the Congress. Chanakya के हिसाब से भी बीआरएस को सिर्फ 24 टू 42, Congress को 62 टू 80, BJP को अगेन 2 से 12 सीट्स। और पीपल्स पल्स, जो कि एक जानी मानी सर्वे ऑर्गेनाइजेशन है तेलंगाना की, उसके हिसाब से Congress को 62 टू 72, बीआरएस को सिर्फ 35 टू 46 और BJP को तीन से आठ सीट्स, यानी Congress की इस ट्रायंगुलर फाइट में भी क्लियर मेजॉरिटी अभी तो लगती है exit polls के अकॉर्डिंग। सारे सर्वेस के हिसाब से ओवैसी की पार्टी को सिर्फ पांच से सात सीट्स ही मिलेंगी। नाउ एआईएमआईएम और बीआरएस एक सॉर्ट ऑफ ओपन अलायंस में है, तो वो बीआरएस को ही सपोर्ट करेगी अगर पुश कम्स टू शव, पर उसके बाद भी बीआरएस को कम से कम 54 सीट्स जीतनी पड़ेंगी, तो ये भी मुश्किल लग रहा है एज एन अलायंस। Congress के इस राइज के तीन मेन रीजंस हैं। BJP ने काफी हद तक तो अपना ही सेल्फ गोल करती रही है, Congress का स्कोर बढ़ाती आई है। बंदी संजय जो कि BJP के काफी पॉपुलर स्टेट अध्यक्ष थे, उनको अपने पदयात्रा के बीच में रोककर उनकी अध्यक्षता पद से उन्हें निकाल दिया गया। BJP ने बहुत चिल्लाया कि वो केसीआर को, उनके परिवार को करप्शन केसेस में अरेस्ट करेगी, पर अंत में एकदम चुप हो गई। लोगों पर यह इंप्रेशन बैठ गया कि BJP और केसीआर मिले हुए हैं और इसका Congress को भरपूर फायदा वहां मिल रहा है, क्योंकि सारा एंटी इनकम्बेंसी जो वोट है वो Congress के तरफ शिफ्ट हो गया।
इसके साथ साथ कर्नाटका के जीत के बाद Congress को काफी मोराल बूस्ट भी मिला है। Congress ने करप्शन और अनएम्प्लॉयमेंट के मुद्दों को उठाया है और खुद की छह गारंटीज के साथ वेलफेयर राज की भी बात की है। पीपल्स पल्स सर्वे के हिसाब से वोटर्स का एक सबसे पॉपुलर मुद्दा रहा है अनएम्प्लॉयमेंट, 24% लोगों का यह मेन मुद्दा है और सेकंड 22% पर है price rise. Moral of the story, अगर Congress या कोई भी विपक्ष पार्टी कोर मुद्दों पर फोकस करेगी तो कमबैक उनके लिए पॉसिबल है। एक और स्टेट जहां टाइट रेस है पर Congress की जीत का मंजर साफ दिख रहा है वो है Chhattisgarh. Total seats 90, majority mark required 46। पिछली बार Congress को मिले थे 68, BJP को 15, जेसीसी यानी जनता Congress छत्तीसगढ़ 5 सीट और बीएसपी को 2। इस बार एक्सिस माई इंडिया के हिसाब से Congress को 40 से 50 सीट्स मिलेंगे, BJP को 36 टू 46, सी वोटर के हिसाब से 41 टू 53 और BJP को 36 टू 48। दैनिक भास्कर के हिसाब से Congress को 46 टू 55, BJP को 35 टू 45, पोल स्ट्रैट के हिसाब से Congress को 40 से 50, BJP को 35 टू 45, चाणक्य के हिसाब से Congress को 49 टू 65, BJP को ओनली 25 से 41। यानी हर पोल के हिसाब से Congress को इस टाइट रेस में भी एक क्लियर एज है। वोट शेयर के हिसाब से पिछली बार Congress को 43% वोट मिला था और इस बार भी ऑलमोस्ट उतना ही मिल रहा है, कोई वोट्स कम ज्यादा हुए नहीं। Exit poll के हिसाब से BJP का वोट शेयर 41 टू 42% तक पहुंच गया है। 2018 में BJP को सिर्फ 33% वोट मिला था, तो इंक्रीज है BJP के पास। एंटी इनकम्बेंसी Congress को हिट कर रही है, लेकिन उतना ज्यादा नहीं कि वो मेजॉरिटी मार्क क्रॉस नहीं कर पाए। और एक और बात नोटिस कीजिएगा कि तेलंगाना की तरह यहां पर भी ऑपोजिशन पार्टी का वोट बढ़ा है पर रूलिंग पार्टी का वोट घटा नहीं है। पिछली बार सारे exit polls ने Congress की जीत तो प्रिडिक्ट की थी, मगर मार्जिन टाइट था। किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया था पिछली बार कि Congress को 68 सीट्स तक मिलेंगे, तो इस बार भी टाइट रेस में ऊपर नीचे अभी भी हो सकता है। छत्तीसगढ़ पब्लिक सर्विस कमीशन घोटाला और सरकारी नौकरी की प्रॉब्लम्स काफी इंपॉर्टेंट मुद्दा है और BJP को इस स्टेट में भी जो बढ़ोतरी मिली है वो यूथ वोटर्स को अट्रैक्ट करके मिली है। एक्सिस माई इंडिया के हिसाब से 18 टू 25 इयर्स के जो वोटर्स हैं, ऑलमोस्ट फर्स्ट टाइम जो वोटर्स हैं, वो BJP को 44% सपोर्ट करते हैं और Congress को सिर्फ 37%। ज्यादा लंबी बात नहीं करेंगे कि Congress को एडवांटेज क्यों मिल रहा है इनकम्बेंसी के बावजूद, वो इसलिए क्योंकि भूपेश बघेल के छत्तीसगढ़ मॉडल की एक पूरी वीडियो हम ऑलरेडी बना चुके हैं। उनका जो एमएसपी मॉडल था, मिनिमम सपोर्ट प्राइस का, सरकार ज्यादा एमएसपी दे रही है किसानों को, ज्यादा फसल खरीद रही है। वहां अगर आप सरकारी डेटा की बात करें तो किसानों की आमदनी एक्चुअली ऑलमोस्ट डबल हो गई है और लगता है कि इस किसान फोकस, वेलफेयर फोकस के वजह से करप्शन और बेरोजगारी के जो मुद्दे हैं उसके बावजूद भी एडवांटेज Congress वहां चल रहा है। अब आते हैं मिजोरम पे। टोटल सीट्स 40 हैं और पिछले बार मिजो नेशनल फ्रंट या एमएनएफ ने जीते थे 26।
जोराम पीपल्स मूवमेंट ZPM को 8 मिले थे, Congress को 5 सीट, BJP को 1 सीट मिली थी। इस बार के exit poll <laughs> बहुत इधर उधर हैं, समझ में नहीं आ रहा है कि कौन सही है कौन गलत है। एक्सिस माई इंडिया के हिसाब से ZPM की क्लीन स्वीप होने वाली है, उनको 28 टू 35 सीट्स मिलने वाली हैं। MNF जो कि पावर में थी, अब उनको सिर्फ 3 से 7 सीट मिलेंगी, Congress को सिर्फ 2 से 4, BJP को 0 टू 2 सीट्स। एक्सिस माई इंडिया के हिसाब से मिजोरम के जो जवान हैं उनमें बहुत सारा आक्रोश है और वो चेंज चाहते हैं इस बार सरकार में, वो सरकार बदलना चाहते हैं और ZPM एक अट्रैक्टिव नई थर्ड फ्रंट ऑप्शन बनकर सामने उभरी है। याद रखिए MNF BJP की एलाई है और NDA का हिस्सा भी है। सी वोटर के हिसाब से MNF ही लीड कर रही है, उनको 15 से 21 सीट्स मिलेंगी, ZPM को 12 से 18 सीट्स, Congress को 2 से 8 सीट। ZPM ने कहा है कि वो किसी के साथ भी अलायंस नहीं करेगी, मगर क्या पता MNF को हराने के लिए Congress की मदद ले ही ले एंड में। हंग असेंबली का सबसे ज्यादा चांस यहां भी दिख रहा है, या फिर पोस्ट पोल अलायंस, खरीद फरोख्त, ऑपरेशन लोटस यहां होने का भी चांस है। देखिए, हार जीत को अगर हम साइड में भी रखें, इन ट्रेंड से यह चीज साफ सामने आती है कि एक क्लियर पॉजिटिव नैरेटिव के बिना पॉलिटिक्स के गेम में रहना बहुत मुश्किल हो गया है। इसी नैरेटिव के वजह से छत्तीसगढ़, तेलंगाना में Congress अब लीड कर रही है। एमपी में BJP ने ऐसा नैरेटिव बरकरार रखा है, मामा जी ने ऐसे स्कीम्स लाए हैं और हो सकता है 18 साल पावर में रहने के बाद वो फिर से पावर में आ जाए। जैसा कि सेंटर में भी होता है, पिछले 10 सालों में स्टेट्स में भी होना शुरू हो गया है। सीएम फेस बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर बन गया है। वेलफेयर है, लोकल नैरेटिव है, सीएम फेस है, ये अहम पॉइंट्स बन गए हैं। कास्ट अरिथमेटिक तो डेफिनेटली है ही, इलेक्टोरल मैथ्स तो है ही। अब एग्जैक्टली क्या होता है, कौन से एरियाज में कौन जीतता है कौन हारता है, ये तो 3 तारीख को ही पता चलेगा और हम इस पर भी एक इंफॉर्मेटिव डेटा पैक्ड एपिसोड आपके लिए लाएंगे और हार जीत का सिलसिला 2024 पर क्या इंपैक्ट करेगा इसको भी देखेंगे, क्योंकि इन चुनाव से देश के पॉलिटिकल नक्शे पर इंपैक्ट पड़ता है। 2024 के इलेक्शन में डायरेक्टली पड़े ना पड़े, लेकिन इन राज्यों से चुने हुए एमपीज राज्यसभा अगले 5 साल तक रहेंगे और राज्यसभा के अनुमति के बिना सरकार कोई भी अहम कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट नहीं कर सकती है, अपनी मनमानी नहीं कर सकती है। इसीलिए हमारे देश में कोई भी इलेक्शन हो, स्टेट हो या सेंट्रल इलेक्शन हो, बहुत जरूरी होता है। अंत में याद रखिएगा, ये सिर्फ exit polls हैं, कोई सत्यवचन नहीं है। काफी बार ये गलत साबित हो चुके हैं, खासकर कि जब इलेक्शन काफी क्लोज होता है, टक्कर की होती है, तब ये बिल्कुल कंफ्यूज्ड हो जाते हैं, जैसा कि इस बार लग रहा है। लेकिन आपका क्या ओपिनियन है? पंडित्स को छोड़िए, आपका क्या ओपिनियन है? सबसे करीबी कॉन्टेस्ट मध्य प्रदेश में कौन जीतने वाला है? Probo पे आप अपना वोट कर सकते हैं और जान सकते हैं कि भाई आपका ओपिनियन एक्चुअली वजन रखता है या नहीं। आ, तो इंटरनेट किसको सपोर्ट करता है जानते हैं, Probo पर वोट करिएगा। मैं यहां कमेंट सेक्शन पर भी इसको अपडेट करता रहूंगा। लिंक Probo का मैंने नीचे दिया हुआ है। बाकी अपडेट्स DESHBHAKT पर आते रहेंगे। Thanks for watching.